अगर यह उसको वह अठारा तरीक को ले लेता है जो हम लोगों ने आठ मिलियन ट्वीट कराया था तो इतना उपद्रों नहीं होता लड़कों ने भी जो किया आरा में वह गलत है कहीं से भी हिंसा स्विकार नहीं है हमाई जे टीचर उसकी हम निंदा करते हैं यह नहीं होना चाहिए लेकिन ने एक अच्छा इस्टेप लिया है कि उसने सारे स्टूडेंट से अपनी सुझाव सोला फरवरी तक मांगा है और हर एक से कहा है कि वह लोग अपनी रिपोर्ट चार मार्स तक दे इसके बाद क्या होगा तभी का सकते हैं अभी कमेटी बैठाई गई है पा बाते हो रही है कि आपके खांसर नहीं या कुछ सिक्षकों ने प्रवोग किया था देखिए यह गलत बात है यह कुछ जो ऐसे स्वतन्त यूटूबर घूमते हैं वो कुछ भी बोल देते हैं यह उनकी प्रॉब्लम है आप इसको समझे आप सब लोग चुकी प्रतिश्टि लिख रहे हैं तो वह डिलीट कर दे रहा है अभी भी हमारे वीडियो हम उसको डाले भी है यहां पर हम लोग रोक के रखें अभी भी जैपूर के लड़के कर रहे थे हम लोग आज करेंगे आंदोलन या भी रेलवे का आज छबी जनवरी को हमने सब को बंद कराए कि आज जनवरी को कुछ नहीं होना चाहिए और रेलवे ने कमेटी जारी किया रही बात खांसर ने किया तो काम करते हैं हम चूप हो जाते हैं तो अंदोलन भी चूप हो जाना चाहिए खुद पढ़े लिके लोग है डीम साब भी गय थे रेलवे में राजिंदा नगा उनका सुल्जे हुए इंसान है उनका काम law and order को मेंटेंड करना है वो अपने responsibility को 100% निभा रहे हैं उनके कहीं से भी कोई गलत नहीं है कुछ जो ऐसे गलत काम करेंगे उन पर लेना पड़े लेकिन आरभी को भी सोचना चाहिए कि एक टीचर गलत बोल सकता है क्या पूरे हिंदु से हजार लड़के थे राजेंदर नगर टर्मिनल पर रेलवे ने एक एक notification जारी किया जिसमें सारे लड़के खुस हो गए कि सायद मेरी मांग को सुन लिया गया लेकिन उस notification में था कि जो देड़ करोड़ लड़के हैं जो गुरुबी का फॉर्म बरहे हैं अब उनसे मेंस क एक जाम लिया जाएगा जो दो देड़ करोड़ लड़के घर में बैठेते हैं वो अन और्गनाइज तरीके से बीना किसी प्लान से सीधे चले हैं जिस वज़े से ये जो भी जो घटनाएं हुई है ये घटनाएं कहीं से भी सही नहीं है हम लोग तो खुद रोक रहे हैं हम लोग तो प्रसाषन का सभी कर रहे हैं कहीं से आपको लग रहा है कि हम कहीं भी रोके हुए हम कल से हम लोग मतलफ खाना पीना पढ़ाना छोड़के लड़कों को सांध कराने में लगे हैं लेकिन देड़ करोड को आप अचानक प्रवोग कर दीजेगा तो ये आर भी को वालेगा